इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है, हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते, किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले, अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते है और आपको कोई side effect होता है, तो उसमें हमारी कोई जिम्मिदारी नहीं होगी. करा सकती है, इसे खाने के साथ या बिना खाय लिया जा सकता है, लेकिन बहतर दक्षता के लिए आपको इसे हर रोज एक निश्चित समय पर लेना चाहिए, डोज और इलाज का समय आपके डॉक्टर द्वारा बताये जाएंगे ताकि आपको आपके लक्षणों को नियंत्रित करने के लिए सही मात्रा मिल सके, इस दवा के सबसे सामान्य साइड एफेक्ट में हिरिदे गती बढ़ना, धुंदला दिखाई देना, मुह सूखना, पेशाब करने में कठिनाई और कब्ज शामिल हैं, शुरुआत में यह दवा बलड प्रेश में अचानक कमी ला सकती है, इसके कारण चकर और नीन भी आ सकता है, इसलिए तब तक गाड़ी चलाना या कोई ऐसा काम नहीं करना चाहिए जिसमें मानसिक रूप से सजग रखने की जरूरत होती है, जब तक आप यह नजान ले कि यह दवा आपके उपर कैसा असर डालती है, चकर आने की संभावना को कम करने के लिए, अगर आप बैठे हैं या लेटे हैं तो धीरे से उठें, यह कुछ लोगों में वजन बढ़ना का कारण भी बन सकता है, अधिकांच सामाने साइड इफेक्ट हलके और अस्थाई होते हैं, आपका डॉक्टर आपको साइड इफेक्ट की रोक थाम या इन्ह कम करने के तरीके बता सकता है, अगर यह आपको परेशान करते हैं या यह जा नहीं रही हैं, इस दवा से गंभीर साइड इफेक्ट होने की संभावना बहुत कम होती है, इस दवा को लेने से पहले, अगर आप इसी बीमारी या किसी अन्य बीमारी के लिए अन्य दवाएं ले रही हैं, या आपने हाल ही मिली हैं, तो अपने डॉक्टर को इसके बारे में जरूर बताएं, गर भवती और स्तनपान कराने वाली महिलाओं को इस दवा को सही सलाह और सावधानी के साथ लेना चाहिए, यह दवा नशे की लत नहीं डालती है, लेकिन अगर आप इसे अ दरामर्ष करना चाहिए, इसके अलावा, डॉक्टर की सलाह के अनुसार इस दवा का सेवन करें, क्यूकि इस दवा के ओवर्डोस से अचानक से स्वास्थि संबंधी गंभीर स्थिती भी उत्पन हो सकती है, शराब पीने से परहिज करना चाहिए, क्यूकि शराब इस दवा के साथ इंटरेक्ट करके गंभीर स्वास्थि समस्याओं का कारण बन सकती है विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद अगर आपको विडियो अच्छी लगी हो तो विडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और आल नोटिफिकेशन को क्लिक करें धन्यवाद